देखे मुजिक तो आर्टिस्ट की आत्मा और पर्वात्मा का मिलत होता है और आप मुजिक से जुड़ गए तो ये मान के चलना आप भगवान से जुड़ गए और दूसरा हिल्थ में खुश रहने के लिए संगीत से अगर इनसान जुड़ जाए तो कई विमारिया खतम हो जाती ही है मैं उसका प्रत्यक्शोधारा रहूँ मेरे को डाइबिडीस थी ब्लड पेशर था लेकिन पिछले पास साथ साल से मेरे को मालव ही नहीं कि डाइबिडीस मेरे को कब हुए और कब चले गई ब्लड प्रिशर कब उआ और कब चला गया तो दो धाई साल तो कोरोना ने ले लिए यह सब के लिए पुरा वर्ड इससे प्रताड इतरा हम भी प्रताड इतरा है आप निकलना चाहो तो निकलनी पास ज़ग सकते थे आप शो करना चाहो तो परमीशन नहीं थी आज सरकार दे शो कर मेरे शो तो वैसे होते ही रहते हैं मैं आपके बंद रहता हूं कि मैं किसी भी शो में किसी भी व्यक्ती से पैसे नहीं लेता हूं और ना होटलिंग लेता हूं ना विकल रहता हूं, ना आने जाने की फ्लाइट के टिकेट लेता हूं, ये मेरा शोकिया काम है, मैं शोक पूरा कर रहा हूं, इसी में मेरे को खोशी बिलती हैं, इसी में मेरे को बहुत बज़ा आता है. सीधा सही गाना सीधा मेडिसिन है और इस मेडिसिन का अच्छे गुरू से अगर सीखते हो आप अच्छा गुरू ही शिक्षा देता है मेरे गुरू ये है भावदीव जी जैपुर वाला आए भी या अब इदर आजाओ ये हमंद भाई साब है हमंद गंगानी जी चोकी मेरे को संगीत की देवन से सिक्षा दिये है हमारे भाई साब है ये भी संगीत में बरसों से जुड़े हुए है और संगीत में खुश रहती दुनिया ही है लेकिन इसका वो ही जान सकता है जिसको सच्चा गुरू मिले मांदार गुरु मिले और जो सुर राग ताल धाग से सिका सके तो ही ये मैडिसिन का काम करती है नि तो माशालला मेरे को मालम नहीं है क्योंकि म confess मि merging मिला बावदी जैपरवाला साब भी संगीत से बरसों के साथ जुड़े हुए नितिन शंकर नाम है इनका यह भी बड़े-बड़े गुरुपों के साथ जुड़े हुए बड़े-बड़े शो करते हैं यह हमारी खुश नसीब है इसा है हर पड़ाओ में कोई नो कोई सपोर्टर होता है तो मेरे एक दोस्त हैं उन्होंने दोस्त ने मेरे को बहुत सपोर्ट किया तो में हर स्टेज शो में बने चाहे दुश्वन जमाना हमारा सलामत रहे दोस्ताना हमारा यह मेरे को दिल को छूता है रोज कभी एक दो बार तो बुन गुनार लेता ही है क्योंकि दोस्ती ही है जिन्होंने अपने को आगे बढ़ाया है और हम आगे बढ़े संगीत के लिए आप समय कैसे निकाल लेते हैं जो दौर में आप पर इश्कूरियो है और दुसकी बार कि आपके बेड़ा इसकोरते हैं अगो भूस्तार घुलाम अली साहां अपने सबसे इससे सीखा रहो तो यह सीखने के लिए जो समय ल्याज भी करना सीखना भी पस्तु क्याबते रहो सब कुछ समय निकलेगा आए संगीत के लिए बेने लिए बेने लिए दया पर वैपसाइट के लिए बने कोई भी जो कामचोर होता है ना उससे पूछो कैसे हो क्या चल रहा है बोले बहुत बिजियो यह कामचोरी की निशाने है और सई विर्टी कि हाँ आग वो निकालना ही जी है, संगीत में समय निकालो के तो ही तो हेल्दी रहोगे, हेल्दी, अगर आपकी हेल्दी नहीं है, तो फिर बचा क्या जी बन के अंदर, सब पेसा बेकार है, आपके उन भी आ रहे हैं, हाँ, एक एल्बम आ रहा है छे गानों का, जल्दी, नहीं, उसमें अलग-अलग ट्रेक पे प्यार के गीत है, सूफी है, अलग-अलग पंजावी है, एक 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 आद गाना बिहारी है, इस तरी के जल्दी हम एक-दो मेने के अंदर वो एल्बम या लांच कर देंगे कि आद इजल्दी आप के यू संगीत की सिचा किशूर जी को किस करणसे फ़राग गिराई है। किशूर भाइं बहुत मेंती है, और बहुत वियस्त वियकती हैं ये। फिर भी गाने के का कर दिंव ? वो ऐसा है कि ये गाने के लिए सुबह चार बज़े उटकर रियास करते हैं जो आज की तारीक में बहुत कम लोग शायद कर पाएंगे सुबह चार बज़े उटकर रियास करते हैं और जो रस्ता इनको मैंने बताया है और उस रस्ते पर ये बिल्कुल लगाता है रियास करते हैं अभी बीच में तो कि दो ताइज साल से कोविट का टाइम था तो मिल्ला जुला ज़रा मुश्किल था और ऑृ और ऑनलाइन में बहुत साइज नहीं सिखा जाते हैं तो तो ताइम मैनेज करना बहुत इंपॉर्टिटिए नियुन टाइम मैनेज किया है रिया तरीके से गाते हैं जो आप लोगों ने अभी सुनाई ही होगा और इनका जो प्रेम है संगीता वह बड़ा बिलक्षन है और ऐसा प्रेम बहुत कम लोगों में देखने को मिलता है जमल जीजनेस मैं होलता है वो बिजनेस एक अलग प्लैटफर्म होता है लेकिन गाने की तर पूरा समय देते हैं और यह अपना भूख रियास सब कुछ भूल जाते हैं रियास के बिच में और लगवद को मैंने जो दिया है रियास का पूरा पाटन उसमें तरीब चार गंटे लगए और चार दिने का रियास लगाना तो वह बहुत बड़ी बात है बहुत कम लोग इ पूरा टाइम देते हैं और नहीं नहीं सिंगर आती हैं हमारे गॉंबे साथे हैं डेली साथे हैं हर सहर से आते हैं और हर गाना रोज एक एक गाना हम रिलीज करते हैं किशोर भाई पिछले पांच सालों से लोग डाउं में भी रिलीज किया गाना तो ऐसा कभी एक ब्रेक भी नहीं हुआ है इतने संगीत प्रेमी हैं तो सब को चाहने वाले हैं संगीत को और इनी की मैनत है हम तो इनको एक सपोर्ट करते हैं और बिजनेस के साथ साथ ये पू अज़ प्रेमी आए था हैं से मिलने के लिए इनों इनों रहे हैं और अज़ मैं इनका प्रोग्राम देखने के लिए आया हूं और मैंने दो ही गारे से आपको सच बता हूं कि कुछ तो है कि अच्छा गाते लेकिन किशोर भाई मैं मुझे ऐसा लगा कि वह अच्छा तो कि अच्छा गाते हैं वो जो गाते हैं वो दिल से गाते हैं और मुझे की तरफ उनका पैशन है वो दिखके मैं उनको सरुट करता हूं कि महां से इतने दूर से यहां मॉंबे आके इतने लोगों को इंटें करना इतने लोगों को मतब ये मुजिशन के लिए हमारे सिंगर्स के लिए एक बुट्व एक अन्यदाजा का काम करें वाह आप प्रकेना चाहेंगे आपने पहुत सारी लोगों को मुजे सिखा दे लेगी जिए पिसोर जी आपके सामने होते हैं किस तरह उन्हों देखने हैं और किस तरह का स्पियर साथ होता है किस तरह से उन्हों के पास जाते हैं वहां पे रियास करते हैं फिर गाने का हम उनके साथ गढ़ते हैं और आज गाना यह रिलीस हो रहा है आज यह रिलीस करते हैं वाहार की मिजूशन है, फो हमेरे साथ हे रहते हूं इसे 5 सालों से, हर गाना एक एक हम ठीलीज करते हैं, और इनका फ्रेशन तो इतना है कि हमेशा गानी में रहते हैं, तो साथ साथ बिजनस भी समालते हैं, और टाइम देना इनसे चीखना चाहिए। उम। इसे सीखना है। तो उस पल्टे को बस करते रहते हैं, यह बहुत बड़ी बात है, और वही चीज है, इस वदे से ही आज यहां इस पकार पहुंचे हैं, इसके इस पर इतनी देर तक चार फ्रटे लगाता रगास है, तो किसुर जी आप समय के साफ से कितना बनाओ देख रहे हैं, जाने की को आगे बढ़ नहीं सकता, बस करते जाओ, बढ़ते जाओ, बागी जो मालिक करेगा वो मंजूर है, और सब को मंजूर होता है, आज रादे माँ भी अब देख पा रहे हैं, पोस्टर पर किस तरह से रादे माँ सभीत की तरफ उनका बनाओ रादे माँ मेरी गुरू माँ ह जब भी कोई सुखदुख होता है, एक बार पूछ लेता हूँ, मेरा सुखदुख अपने यहाद दूर हो जाता है, यह मेरा मालना है, एक लाइंच आओगी कि अगर आप दूरादे मेडिया के सामने कोश प्रया आप रही हैं आप आपकी गुरू के साथ, आपकी बुरू क काकरों सजनी आए नबालम कोज रही है पिया परदेजी अकिया कोज रही है पिया परदेजी अकिया आए नबालम किया किसे देखी सभी वाच पार्डिसी अकिया कितना च्छपी तो आज ये बात बहुत खुबसूरती के साथ कहती हूँ के गाना गाना इतना आसान नहीं है किन्याल फिर्व मॉइभेन आपने लिया अफन्याइक को साथ में जिंदा रखा और वो आर्ट जिंदा रखना ये अपने आपने उप З्थ hij फ्रीर दॉ इतने अच्छे सोशल वर्कर है और संगीत की बहुत प्रेमी है और जितने भी संगीत गायन वादन में जितने लोग है सब को बहुत प्यार करते हैं और यह संगीत की पुजारी आप बोल सकते हैं और इस वरी ग्रेट बिजनसमन और मैं बहुत थैंक्फुल हूं कि मैं इस प् करीबन करीबन जब देखा था तो 92,000 के उपर हो गया था तो वह गाना में थोड़ा सा गाची से साइड सॉंग मुझे बाता है बहुत सारे लोग जो है साइड संग पसंद करते हैं बहुत सारे नहीं करते बड़ मैं पुस्नली स्टेज में फास सॉंग करती हूं जादा और मे यह जादा रोमांटिक और साइड रोमांटिक गाती हूं मेंली पर मेरे काफी सारे गाने जो है डांस में भी है जैसे लग शब प्यार वेयर मुवी में मेरा एक सॉंग है बहुत ही अच्छा चला कुनाल गंजाओला के साथ वो भी मोर देन 150 मिलियन है यूट्यूब में टी भांगा ना चाहती हो जो प्लैनेटन प्रोडक्शन से रिलीज है दिल तोड़ना ही था तो दिल से लगाया क्यों ना इश्क निभाना था तो इश्क सिखाया क्यों दिल तोड़ना ही था तो दिल से लगाया क्यों ना इश्क निभाना था तो इश्क सिखाया क्यों तेरे ब जीना सजालके, तेरे बिना, जीना सजालके, देनी थी नफरती तो, अपना बनाया क्यूं, दिल तोड़ना ही था तो.